ट्रेन में सफ़र के दौरान एक सवाल जो बार बार जहन में आता है और कई बार हम इसका जवाब जानने की कोशिश करते हैं, वो ये कि AC कोच में जब हम सफ़र करते हैं तो क्या सफ़र के दौरान कंबल, चादर और तकिए जो हमें इस्तेमाल के लिए मिलते हैं, क्या हम उस तकिए, चादर और कंबल को अपने घर लेकर जा सकते हैं? ये सवाल हर किसी के जहन में आता है और कोई कोई तो इसे छिपा कर ले भी जाता है। लेकिन आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे आप ट्रेन में मिलने वाली कंबल, चादर और तकिए को लेकर अपने घर जा सकते हैं। उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। भारत में जब आप ट्रेन से सफ़र करते हैं और अगर आपका रिजर्वेशन AC कोच में होता है तो आपको यात्रा के दौरान इस्तेमाल करने के लिए चादर, तकिया और कंबल दिया जाता है। लेकिन आप उस तकिए, कंबल और चादर को लेकर अपने घर नहीं जा सकते थे। लेकिन अब रेलवे ने एक नया नियम लाया है और इसके तहत बस आपको एक काम करना होगा और आपको तकिया, चादर और कंबल को इस्तेमाल करने के बाद अपने घर लेकर जाने की अनुमति मिल जाएगी। हालांकि बहुत सारे ट्रेनों में अब भी देखा जाता है कि AC कोच में यात्रा करने के दौरान भी आपको चादर, कंबल और तकिए नहीं दिए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर हम आपको बता दें कि अब आईआरसीटीसी ने ये आदेश दिया है कि हर ट्रेन के AC कोच में आपको चादर, तकिया और कंबल जरूर मिलेगा। और अगर आपको चादर, तकिया या कंबल तीनों में से कुछ भी नहीं मिलता है तो आप सीधे आईआरसीटीसी से संपर्क करके ये सारे सामान ले सकते हैं। आपको बता दें कि जब कोरोना महामारी आई थी तो केवल उस समय के लिए ही AC कोच में सफ़र करने वाले लोगों को चादर, तकिया और कंबल की फैसिलिटी नहीं मिलती थी। लेकिन जैसे ही कोरोना महामारी खत्म हुई वैसे ही आईआरसीटीसी ने ये ऐलान किया कि सभी ट्रेनों के AC कोच में सफ़र के दौरान आपको चादर, तकिया और कंबल जरूर दिया जाएगा। इसके साथ साथ आईआरसीटीसी ने ये भी फैसिलिटी लाई है कि अब आपको वो चादर, तकिया और कंबल घर ले जाने की भी अनुमति दी जाएगी, लेकिन इसके लिए आपको उन सभी चादर, तकिए और कंबल को खरीदना होगा। यानी कि जब आप टिकट बुक करते हैं उसी समय आपके पास ये भी ऑप्शन आएगा कि आप चादर, तकिया और कंबल को खरीदना चाहते हैं या नहीं खरीदना चाहते, और उसी वक्त आपको तीन सौ रुपया देकर चादर, तकिया और कंबल को खरीदने की सुविधा मिलेगी। हालांकि अब तक ये सुविधा कुछ ही ट्रेनों में दी गई है, जैसे कि अभी ये सुविधा नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर मिली है और इसे डिब्रूगढ़ राजधानी, चेन्नई राजधानी और नई दिल्ली से वाराणसी के बीच चलने वाली महामना एक्सप्रेस में शुरू किया गया है। आपको बता दें कि एक चादर की कीमत हर ट्रेन में चालीस रुपये होगी, तो वहीं कंबल की कीमत एक सौ अस्सी रुपये और तकिए के लिए सत्तर रुपये देने होंगे। यानी कि कुल मिलाकर तीन सौ के आसपास रुपया आपको ट्रेन की टिकट को बुक करने के समय ही देना होगा। और इसके साथ साथ इन सभी ट्रेनों में सफ़र के दौरान घर ले जाने के लिए आपको सैनिटाइज़र, मास्क फेस शील्ड, हेयर कैप, साबुन और छोटी ऑक्सीजन सिलेंडर भी उपलब्ध कराई जाती है। बशर्ते नियम केवल यही कहता है कि आपको इन सभी सामानों के लिए ट्रेन की टिकट बुक करते समय पैसे देने होंगे। हालांकि जब कोविड का समय आया था तो उस वक्त चादर, तकिया और कंबल तो नहीं दिया जा रहा था, लेकिन उस वक्त सैनिटाइजर, साबुन, फेस शील्ड, मास्क, इन सभी चीज़ों को देने का प्रावधान था और उस वक्त इन सभी चीज़ों के इस्तेमाल के बाद आपको पैसे देने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती थी। आप उन सभी सामानों का इस्तेमाल करके सीधे अपने घर लेकर जा सकते थे। लेकिन अब जब कोरोना महामारी खत्म हो चुका है और अगर ट्रेन में आपको सैनिटाइज़र या फिर कोरोना वायरस से बचने के लिए स्पेशल किट लेना है तो आपको उसके लिए अलग से पैसे देने होंगे। और साथ ही साथ अगर आपको एसी कोच में चादर, तकिया और कंबल लेना है और उसे घर लेकर जाना है तो भी आप तीन सौ रुपये एक्स्ट्रा देकर उन सभी चीज़ों को खरीद सकते हैं। बाकी इसको लेकर अगर कुछ भी अपडेट आता है तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।